Students welcome to my YouTube channel science classes. आज हम जो टेंथ ट्वेल्थ क्लास की यूनिट टेन है ना haloalkanes and haloarenes उसका जो नेक्स्ट पार्ट देखेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने उसका बेसिक बेसिक इंट्रोडक्शन देखा था, ठीक है। आज वाले वीडियो में हम देखेंगे कि उसका क्लासिफिकेशन किस किस बेसिस पे हो सकते हैं, कौन कौन से उसके क्लासिफिकेशन होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं कि हम कि नंबर ऑफ हेलोजन एटम्स के उसमें कितने हेलोजन्स प्रेजेंट हैं, उस बेसिस पे बताएंगे। उस बेसिस पे हम बताना चाहें तो सिंपल सी बात है, वन हेलोजन है तो हम उसको क्या बोलेंगे, मोनो। दो हेलोजन्स हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, डाई। तीन है तो ट्राई, फोर्थ है तो टेट्रा, ठीक है। तो ये तो क्या हो गया कि basis of number of halogen atoms के उसमें कितने हेलोजन्स प्रेजेंट हैं उसके बेसिस पे हम देखेंगे कि उसमें उसके जो क्लासिफिकेशन कौन से हो सकते हैं। तो सबसे पहले मोनो हो जाएगा, उसके बाद डाई हो जाएगा, उसके बाद ट्राई हो जाएगा, उसके बाद टेट्रा हो जाएगा, ठीक है। ये तो किसके बेसिस पे हो गए कि उसमें कितने हेलोजन्स प्रेजेंट है, ठीक है। तो इस केस में क्या हो जाएगा अपना, तो यहाँ से हम देखें तो haloalkanes क्या हो जाएगा कि जिसमें these may be classified as mono, di और पॉली हेलोजन। पॉली में किसको बोल सकते हैं हम कि तीन हो या चार हो, पाँच हो, छः हो, ठीक है। Whether they contain one two और मोर हेलोजन एटम्स, कि कितने एटम उसमें होंगे तो उस बेसिस पे हम बताएंगे, ठीक है। मान लिया हमने यहाँ पे ले लिया तो इसमें सिंपल एक है तो इसको हम क्या बोलेंगे, मोनो haloalkane. जैसे यहाँ पे हमने दो ले लिया तो इसको क्या बोलेंगे, डाई haloalkane. यहाँ पे वन टू थ्री ले लिया तो इसको क्या बोलेंगे, ट्राई haloalkane. सिंपल लिया है तो एल्केन, जब एरोमेटिक सिस्टम में ले लेंगे तो उसको एरीन बोल देंगे, ठीक है। Mono haloarene, di haloarene, tri haloarene, तो इसको ऐसे बोल सकते हैं हम, ठीक है। उसके बाद जो इसका सेकंड क्लासिफिकेशन होगा ना, वो किस बेसिस पे होगा कि कोई भी हेलोजन है अपना, ठीक है, वो किससे कनेक्ट है, एस पी थ्री कार्बन से कनेक्ट है। एस पी थ्री का मतलब क्या है कि ऐसे कोई कार्बन है उससे अपना कोई लिगेंड अटैच है, जो अपना हेलोजन है वो अटैच है, ठीक है। इस बेसिस पे हम क्या बोल सकते हैं, ये देखो इसमें हम तीन केस बना सकते हैं। पहली बात कि जो ये अपनी, ये तो हमने फर्स्ट केस लिया कि जो अपनी कार्बन है इसमें तीन हाइड्रोजन एटम से जुड़ा हुआ है, एक अपना जो हेलोजन है वो लिखा। सेकंड केस में हम क्या बोल सकते हैं कि जो अपनी ये कार्बन है ये भी किसी से कार्बन से अटैच है, एक्स। सेकंड केस में क्या हो सकता है कि इस एच की बजाय भी क्या आ जाए, अपनी एक कार्बन आ जाए। थर्ड केस कौन सा हो सकता है कि इस एच की बजाय भी क्या आ जाए, अपनी एक कार्बन एटम आ जाए, यही होता होगा, ठीक है। तो इस बेसिस पे हम क्या बोल सकते हैं कि इस केस में तो हमने देखा कि जिस भी कार्बन से अपना हेलोजन अटैच है वो कितने कार्बन एटम से अटैच है, उस बेसिस पे बताएंगे हम, ठीक है। क्या कि जिस भी कार्बन पे अपना हेलोजन अटैच है उसके बेसिस, वो कितनी कार्बन से अटैच है उसके बेसिस पे बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ हमने देखा कि अपना हेलोजन है इस कार्बन से अटैच, तो ये सब बाद में कितने कार्बन से अटैच है, वन से, तो इसको हम बोल देते हैं प्राइमरी। उसके बाद ये अपना हेलोजन अटैच है इस कार्बन से, ये कितनी कार्बन से अटैच है, टू, तो इसको हम बोल देते हैं सेकेंडरी। ऐसे ये है हेलोजन, ये इस कार्बन से अटैच है, ये आगे कितनी कार्बन से अटैच है, वन टू थ्री, तो कितने से अटैच है, थ्री से, इसको बोल देते हैं टर्सरी। तो यह क्या हो गया अपना प्राइमरी, ये क्या हो गया सेकेंडरी, ये क्या हो गया? टर्सरी, ठीक है। तो इस बेसिस पे हम क्या बोल सकते हैं कि when halogen attach to primary alkyl halide, कि ऐसी कार्बन, जब हेलोजन ऐसी कार्बन से अटैच हो जो आगे भी किसी एक कार्बन से अटैच है तो उसको तो हम बोल देंगे प्राइमरी। ऐसी कार्बन से अटैच है जो आगे दो कार्बन से अटैच है उसको हम बोल देंगे सेकेंडरी। ऐसी कार्बन से अटैच है जो आगे तीन कार्बन से अटैच है उसको हम बोल देंगे टर्सरी। आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। अब आगे चलते हैं, ठीक है। आगे हम क्या देखेंगे कि जो है ना उसमें क्या होगा, एक केस तो ये हो गया अपना, होनी चाहिए। सेकंड केस में क्या होगा, होनी तो चाहिए एस पी थ्री कार्बन, लेकिन मान लिया मैंने यहाँ पे एक डबल बॉन्ड ले लिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो, यहाँ पे जो अपनी कार्बन है इस पे मैंने हेलोजन लगा दिया, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इस कार्बन को हम बोलेंगे एलाइलिक हैलाइड। एलाइलिक का मतलब क्या होता है, एलाइलिक का मतलब होता है carbon next to the double bonded carbon, कि ये अपनी जो डबल बॉन्ड है इससे जो नेक्स्ट वाली कार्बन होगी उस पर हेलोजन लगा हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, एलाइलिक। तो सिंपल लैंग्वेज में लिखें तो हम क्या लिखेंगे, halogen attach to the to that carbon which is next to double bond, कि जो डबल बॉन्डेड कार्बन है उसके जो नेक्स्ट वाली कार्बन है, डबल बॉन्डेड कार्बन तो अपनी ये होगी, इससे जो नेक्स्ट वाली कार्बन है इसके साथ अपना हेलोजन अटैच है तो उसको हम क्या बोल देते हैं, एलाइलिक। कैसे कि these are the compound in which halogen atom is bonded to an S P three hybridise carbon adjacent to the carbon carbon double bond, कि कार्बन कार्बन कोई डबल बॉन्ड होगा उसके नेक्स्ट वाली कार्बन पे जब हम हेलोजन लगा देंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे, एलाइलिक हैलाइड। उसके बाद क्या बोलते हैं हम, बेंजाइलिक हैलाइड। केस अपना अभी भी वही है कि जो अपनी यो है, जो अपनी कार्बन है वो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज होनी चाहिए। तो बेंजाइलिक के केस में हम कैसे बोल सकते हैं कि बेंजीन तो हमें बनाना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे हमने कोई कार्बन लगा दी तो इस केस में हम ये बोल सकते हैं कि एस पी थ्री हाइब्रिडाइज है, इसके साथ कोई हेलोजन जुड़ा होगा तो इसको हम क्या बोलते हैं, बेंजाइलिक हैलाइड। तो इस केस में जब एस पी थ्री कार्बन से अपना जो हेलोजन है वो अटैच है तो उस केस में हमने तीन एग्जाम्पल देख लिए। कौन से कौन से एग्जाम्पल देखे हैं, सबसे फर्स्ट एग्जाम्पल हमने देखा था कि उस केस में हम क्या बोल सकते हैं कि जब एक कार्बन से अटैच है तो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी। सेकंड का आंसर देखा था कि जब डबल बॉन्ड वाली नेक्स्ट कार्बन से हेलोजन अटैच है तो उस केस पे हम उसको क्या बोलेंगे, एलाइलिक। थर्ड एग्जाम्पल में कौन सा देखा हमने, बेंजाइलिक की कोई बेंजीन है उस पर कोई कार्बन लगा है एस पी थ्री हाइब्रिडाइज, उसके साथ क्या लगा अपना हेलोजन। तो इस केस में हमने तीन देख लिए। अब चलते हैं, ये तो किस पे थे, S P three hybridise carbon पे। अब देखेंगे कि एस पी टू पे कौन से कौन से हो जाएंगे, S P two, S P two carbon पे कौन से कौन से हो जाएंगे। तो सबसे पहले क्या कि जब डबल बॉन्डेड है, मान लिया मैंने ये ले लिया, ठीक है, इससे के साथ एक तो एच है एक हेलोजन जुड़ जाए, तो इसकी एक दो तीन, तो ये किसकी हाइब्रिडाइजेशन कितनी हो जाएगी, एस पी टू। तो S P two hybridise carbon पे है, मतलब डबल बॉन्ड के एग्जैक्ट डबल बॉन्डेड कार्बन पे ही है, तो इसको तो हम क्या बोलते हैं, विनाइलिक।
विनाइलिक हैलाइड कि जब डबल बॉन्ड वाली कार्बन पे ये अटैच हो तो उसको तो हम क्या बोलेंगे, विनाइलिक बोलेंगे। ऐसे ही कि एल एराइल हैलाइड कौन सा हो जाएगा, जिसमें सिंपल हमने बेंजीन ली है। उस केस में बेंजाइलिक में तो हमने क्या लिया था कि इस पे कोई सी अटैच है उसके साथ, इसमें सी बता इसी के साथ अटैच हो, तो इसको हम क्या बोल देते हैं, एराइल हैलाइड। तो इनकी डेफिनेशन देखें तो क्या हो जाएगी, तो these are the compounds in which halogen atom is bonded to A S P two hybridised carbon atom of a carbon carbon bond. इस केस में क्या होगा कि जो हेलोजन लगा होगा ना अपनी वो डबल बॉन्ड वाली कार्बन से ही अटैच होगा सीधा। ऐसे एराइल हैलाइड में क्या होगा, these are the compound in which halogen atom is directly bonded to the S P two hybridised carbon atom of aromatic ring. कि कोई भी एरोमेटिक रिंग लेनी है हमें, उसके जो कार्बन से जब अपना हेलोजन है वो डायरेक्टली अटैच होगा उसको ही हम क्या बोलेंगे, एराइल हैलाइड बोलेंगे, ठीक है। तो आज हमने क्या देख लिया, इसका क्लासिफिकेशन देख लिया, कल देखेंगे इसका नोमेनक्लेचर। होप आपको इतना समझ आ गया होगा। कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thanks for watching.